चावल की खीर और पूरिया माश्याला जबर्दस खीर के सचा है तो आप इसको खा सकती चावल की खीर की वीडियो की लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिशन बॉक्स में डालेंगी वहां से देख के बना सकते हैं माशाला चाहूल के खी जबर्दस बनी जायखदार बनी जरूर बनाईए अलाम अलेकुम विल्कम टुमाई चैनल आप जाने बताना जारे हैं पूरण की पूरी पूरण की पूरी बिल्कल आसन धरिख से बना सकते हैं आप माशाला सापर दस्पनेगी इन्शाला ताला इसके लिए मैं ले हूँ पोगिलो चने के दाल इसको धो के तीन से चार गंटे के लिए इसको भीगने के लिए छोड़ दी यह दाल हमारे अच्छे से भीग गई बिल्कुल सॉफ्ट हो गई तो कि इससे कहता गल्ले में आसा पॉनिए के साथ हो जाता ह। के बहुत नरम होगी ताल अब इसके। एक गिल्लाज पानी बाल इंगे एक गिल्लाज पानी है यह पंलीटर शौर्ट एंड सूइट तरह से हम इसको बनाएंगे कुकर में यह दाल देंगे गलने के लिए यह भीगी भी है और रड़ी आसनी साथ गल जाती है बिल्कुल एक ही पॉट में हम उसको गला ले सकते हैं फिल्म को देज लगकर ढगा देंगे चार तीन से चार सीकी होने देंग अब 2-3 तीन साथ नंमक 2 टेबल स्पुन है अब इसको अच्छे से मिला लें कि पहले अब यह जो तेल दाले और नमक दाले इसको में अच्छे से मिला ला ले अब क्या करेंगे हम ठोड़ा-धोड़ा सा पानी मिला देवे इसका मीडियम डो त्यार कर लेंगे मैं देखा तेखाइको दस निट गुनना गुनना आचछा एक 7-8 मिन्ट मैं इसको अच्छे से गुनन ली और ये अच्छे से गुनें गया अब इसको गवर करके 15 मिट के लिए चोड़े हमारा पूरहन गल गया अच्छे से पूरं subdivy डाल हमारी अच्छ से tidal गयी आपनी पीसका ड्राइब अगर पानी बज गया तो आप पानीमे पकालेना पानी ने फिक ना न अब आप में बाव किलो हम ले चनी किता और पाव किलो 200 ग्राम मैं ले रही हो और कम से कम लगता 250 ग्राम पाव किलो शकर लगती तो अब इसको घेट लेंगे तोड़ा सा पाने दाल में कि वह थो पानियवां तो पाने इसका ड्राय हो गया वैसे भी शकर डाने करें मेल्ट हो के शकर थोड़ा ये पतला हो जाता है अब इसको अच्छे से गेटा माल लेंगे सिर्फ क्या है ये 5 मिल्ट के अंदर इसे ये मैश वे आती है दाल हमारी अच्छी से मैश हो गई अब इसको निकालना है ग्रैंडर में वेखान फिराने की जुरूरत निया सिर्फ इसमें दो चार पांच मुट्रे कंदर अच्छी से मैश हो गई और पूरण को पकाने के लिए 1 बर्तन लिए कड़ेली जू आप बर्तन लेना चाहारे में और इसमें दालेंगे प्योर ग्रिकवोड और अब इसमें दालेंगे इसमें प्योर ग्र्षक्वी तो टेब सबumbling भ़की जीप को खुप गरम होना दोंगै जल जाता ठोड़ा सा गरम होगया खी आब इसमें दालेंगे हाफ discussed इलेची का पॉटर और हरी इलेची का पॉटर दालने के बार ऊक्लाइम को धीमा करदीगे कि इसमें पूरान दालेजेवे,श्याया है अब अब इसमें और आप तेज़े रिखेंगे और इसको पका दे जाएंगे जो पूरान दिखता खाते हैं अच्छा पका लेंगे अब जो शक्कर लाले हम और मिल्टों के और थोड़ा पतला हो जाता है और इसको अच्छा पकाईगे यह पूरान के रेसिपी बहुत आसार है जो असली घी में हम पका रहें माशाला बहुत जाखतार दिखता चाहे तो आ जुरन और टेस्टी हो yak offering और डेस्टे कुझके बच्छुको रोटियों के साथ भी दे सकते हैं आप इसको फृज में रखके रोटी ने भर के बेल जिसा आलू scène असारा से बना बेसटे के बीडारी के वीडियो मेरे चानल पर आप वश्ड onare देख के भी बना सकते हैं यह बच्चों को बहुत पसंद आता और अच्छी हेल्थी तजा है चाहे तो आप इसमें थोड़े से ड्राइफ्रूप में काट कर मिला सकते हैं ऊप्राइब कश्रीयों अब जैसा यह गाड़ा होने तक इसको पका देंगे पूरण को केरफुल पकाना जब तेर्स पर पका रहें तो कंटीनु इसको मिला था जाना अब जैसा यह गाड़ा होना शुरू होता कि छीटे भी उछलती केरफुल पकाना चर्टन उछलन से एसको कंटिमें मिलानी जब आप फिलेम को धला ऐब गाड़ा हमें देखें चलिए हमारा पूरन थैयार है पूरन बरतन को चोड़ दिया पूरन एक जगा हो गया बरतन को च्छप गया इस Lazio पाणी किता हो सारा सुख गया और ठंडा हमें आदीया और गाड़ा हुज जाता कंटीनोस को मिलाते जाए चलिए पूरान वो खुले बतर में निकालेंगे और ठंडा हमारा ठंडा हो गया और ये भी 15-20 मिट हो गया रखके और एक 5-6 मिट इसको अच्छे से गुंद लेंगे एक बार अब इसके पेड़े काट लेंगे ग्यारा पेड़े बने इसका मतलब पूरिया हमारे बनते क्यारा अब वो साइस के हसाब से एक दो बढ़के या एक दो कम बन सकते अब इसको हम बेल लेंगे तेल की इसमें खुश्की की जरूरत नहीं है जो हम मैदे में तेल लगाए थे मैदे में जो तेल लगाए थे उससे क्या होता यह चिपकते नहीं अब इसको हम बिल्कुल पतला ने पेलेंगे और ज्याजा मोटी भी नहीं और अगर आपको मुश्किल हो रही तो आप थोड़े से खुश्की लगाए थोड़ा सा मेंदा हलका सा डस्ट कर सकते हैं अगर आपको मुश्किल हो रही तो अब इसको हम भड़ लेंगे अब इसमें पूरण दालेंगे पूरण दालने के बाद किनारों को पानी लगा लेंगे किनारों को प्रेस कर देंगे अच्छ इसको दबाना अब इसको हाथ से थोड़ा सा मोड़ते वे इसका डिजन बनाएंगे देखे तजिसका डिजन तैयार हो क्या है अब इसको निकालके प्लेट को रखेंगे हैं सेम तरिखे से बनाएंगे जन कुछ भी समय नहीं आता है आप फोक के मदद से भी इसका डिजन बना सकते है अगर एहतियाट के साथ बनाना यह सामने चुप चुप के खराब भी हो सकता किनारों में इस तरह से हम सारे बनाने के लिए हमारे पूरियां तयार है डीप फ्राइ के लिए में कड़े रख दिया और थोड़ा सा आटे का बून दाल के देखना हो फोरी उपर आ गया तो हम इसका मतलब हमारा आएल अच्छी से तयार है अब आही इस तासे पूरियां के इसमा छोड़ते जाना अब एक साइड इसकी साइड़ों के बतलते जाएगे तोड़ा से इसको अंदर पुष करेंगे तोड़ुआ यह इसकी साइडा हो पुष्पी पृड़ना हमारे पूरियां गुल्डन बॉर्ण हो गए अब इसको निकाल दें चलिए माक्षाला हमारे पूरियां से बड़तस बनें पूर्ण की पूरी के रेसिप मेरे मुकमल हो चुकी है आपको पसना आए तो प्लीज लाइक शेर सबस्क्राइब करिए शुक्रिया लाहाफ़ेज अच्छाला बहुत मज़िदार है उपर से क्रिस्पी अंदर से जोजी